दोस्तों welcome to our official YouTube channel Exam Concept पे। आज हम यहाँ लेके आए हैं एक अमेरिकन राइटर Arthur Miller की बहुत इंपॉर्टेंट वर्क जो है, एक प्ले है All My Sons. बेसिकली दोस्तों यह प्ले एक ट्रू इवेंट पे आधारित है, एक ट्रू इवेंट पे आधारित होता है। और यह जो ट्रू इवेंट है वहाँ के एक जो न्यूज़पेपर है Ohio newspaper, वहाँ पे पब्लिश कराया जाता है। बेसिकली इस प्ले की जो कहानी है यह सेकेंड वर्ल्ड वार के कुछ ही महीनों की बात की है और यह पूरा का पूरा प्ले जो है तीन एक्ट में कवर अप करता है और इट रफली कवर 18 आवर्स, मतलब ये पूरे प्ले की जो कहानी है 18 घंटे की कहानी है, 18 घंटे को कवर करता है। और एक ट्रेजिक प्ले है, इसमें लास्ट में कैसे एक अपने आप को सुसाइड अटेम्प्ट होते हैं, एक ट्रेजिक इसकी एंडिंग दिखाई जाती है, इसलिए एक ट्रेजिक प्ले होता है। बेसिकली जब इस प्ले को Arthur Miller लिख रहे थे तो Arthur Miller साहब ने इस न्यूज़पेपर के जो Ohio newspaper था उसके ट्रू इवेंट को ही लेके बस करेक्टर के नाम इन्होंने चेंज किए और कि ऐसी घटनाएं वहाँ पे घटी थी तो जिसके लेके सेकेंड वर्ल्ड वार के समय इन्होंने लिखा। आइए इस प्ले को शुरू करने से पहले इसके इंपॉर्टेंट करेक्टर को देख लेते हैं कि किस तरह से इंपॉर्टेंट करेक्टर को इसमें बताया गया है। पहले दो फैमिली की बात होती है, टोटल दो फैमिली की बात होती है और दो नेबरहुड रहते हैं, बस इसमें उसी को लेके कहानी बताई गई रहती है, जिसमें जो किलर और केट किलर ये हस्बैंड वाइफ हैं, एक साठ साल का है जो इंडस्ट्रियलिस्ट रहता है। बेसिकली जो किलर को एक जान लीजिए इसको family is more important than society, इसका एक कॉन्सेप्ट था, ये मानता था कि family is more important than society. But कि इसके जो चेरी और क्रिस और लैरी, इसके दो क्रिस और लैरी दो बेटे रहते हैं, ये अपोजिट रहते हैं, सोसाइटी फर्स्ट, क्योंकि इसमें जो लैरी रहता है वह आर्मी में या एयरफोर्स में रहता है, ठीक, वो प्लेन उड़ाता रहता है एयरफोर्स में सेकेंड वर्ल्ड वार के समय। तो इसमें देखिए पता चल गया कि जो किलर और कैट किलर है हस्बैंड वाइफ हैं, इनके दो लड़के हैं क्रिस और लैरी। जो लैरी है आर्मी में ऑफिसर है, ए, आर्मी यानी एयरफोर्स में ऑफिसर है, और क्रिस जो है इनके साथ ही रहता है। अब अगली फैमिली है जो स्टीव, स्टीव जो होता है इसका आपका जो किलर का पार्टनर रहता है इंडस्ट्री में, और जो भी वो लोग जो किलर एंड सन्स नाम की जो फर्म लगाए रहते हैं उसका पार्टनर रहता है। और ये जो रहता है दो लोगों का father of Ann and George Deaver. जो स्टीव डीवर रहता है यह एना डीवर और जॉर्ज डीवर का फादर रहता है। और जो एना डीवर रहती है छब्बीस साल की रहती है और इंगेज लैरी, यह किससे इंगेज है, लैरी से, जो युद्ध में गया रहता है। बेसिकली आपको कहानी में पता चलेगा कि लैरी हालांकि कमिटेड सुसाइड कर लिया है, फिर यह एना क्रिस से शादी करने के लिए राजी हो जाती है। जॉर्ज डीवर एक उसका भाई है जो लॉ की डिग्री हासिल कर किया हुआ रहता है। और इस, इस दोनों फैमिली के अलावा उनके बगल में जो किलर के बगल में दो फैमिली रहती है, सू एंड जिम बैलिस, ये जो उनके बगल में रहते हैं, इनको काफ़ी कोऑपरेट करते हैं। इसके अलावा दो एस्ट्रोलॉजर रहते हैं, फ्रैंक एंड लीडिया लोबे, ये एस्ट्रोलॉजर रहते हैं। यह जो है केट को विश्वास दिलाते हैं कि आपका बेटा युद्ध में जो मारा गया है, जो लैरी रहता है वो मरा नहीं है और एक दिन एक दिन वापस आएगा। तो ओवरऑल एक करेक्टर है जिसमें दो फैमिली की बात की गई रहती है। आप लोग उस करेक्टर को देख लीजिए। आइए बिना विलंब करते हुए कहानी शुरू करते हैं जिससे कि आपको समझने में आसानी हो। देखिए, पूरी कहानी दो फैमिली में बांटी गई है। ये जो जो किलर रहता है, कहानी की शुरुआत सेकेंड वर्ल्ड वार के कुछ महीने की बात की होती है और कहानी का सेटअप जो है, इस कहानी का सेटअप वहाँ पे जो किलर के बैक यार्ड में, हाउस के जो उसका घर है उसके बैक यार्ड में लोग बैठे हुए हैं, वहाँ पे ये वहीं पे इस कहानी की शुरुआत होती है। और ये जो कैट है, इनकी वाइफ है, ये काफ़ी इंगेज्ड है। और उसके बाद जो एना डीवर है, एना डीवर यह जो है लैरी की से अटैच है, यह लैरी किलर से अटैच है, जो एक एयरफोर्स में ऑफिसर है। अब स्टीव जो है इसका पार्टनर है इंडस्ट्रीज में, और जॉर्ज जो है यह इसका बेटा और इनका भाई है। तो कहानी की शुरुआत इसके बैकयार्ड में होती है, जहाँ पे सब लोग बैठे रहते हैं और वहाँ पे बैठ के कुछ अपना गेम खेल रहे रहते हैं। वहाँ पे अपने सब लोग पूरे परिवार बैठ के खेलते रहते हैं। तभी जो किलर को एक कॉन्ट्रैक्ट मिलता है सिलेंडर सप्लायर का, मतलब कि एक सिलेंडर सप्लाई करना है उसको युद्ध में सेकेंड वर्ल्ड वार के। तो यह सेकेंड वर्ल्ड वार में सिलेंडर सप्लाई करने के लिए इसको कॉन्ट्रैक्ट मिलता है और यह सिलेंडर जो उसे सप्लाई करना है बहुत ही जल्दी देना है, इतनी जल्दी देना है पूछिए मत। तो स्टीव डीवर जो है ये दोनों एक फर्म में पार्टनर रहते हैं, तो यह इसको बताता है कि तुम जल्दी से जल्दी सिलेंडर सप्लाई कर दो। जब यह सिलेंडर बनाए जाते हैं तो दोनों सिलेंडरों में, यानी जब सिलेंडर बनते हैं, यह सिलेंडर पार्ट होता है एक एयरक्राफ्ट का, जिसको लगा के एयरक्राफ्ट उड़ते हैं। तो स्टीव डीवर बहुत ऑनेस्ट होता है, ठीक। तो यह जो किलर को बताता है कि जो हमने 120 सिलेंडर बनाए हैं इसमें कुछ कमियां हैं, माइनर क्रैक्स हैं जो सप्लाई नहीं किए जा सकते। अब इनके पास समय भी नहीं है, युद्ध चल युद्ध में जल्दी इन्हें सप्लाई करना रहता है सिलेंडर। तो जो किलर एक दिन अपने फैक्ट्री में नहीं जाता है, तभी स्टीव डीवर कहता है कि मुझे पता चल गया है कि 120 जो हमारे सिलेंडर इसमें कमियां हैं, इसे सप्लाई को रोक दूंगा मैं। लेकिन जो किलर वहाँ पे बोलता है इससे कि अगर सप्लाई रोक दी गई तो ये हमारा कॉन्ट्रैक्ट जो है कैंसिल हो जाएगा, जो हमें काफ़ी मुश्किल से मिला है और हमने अपनी जो फर्म स्टार्ट की है घाटा हो जाएगा। तो स्टीव कहता है सुनो, मैं इसे ये आर्मी में नहीं भेज सकता, इसमें माइनर डिफेक्ट हैं जो आगे चल के हमारे प्रॉब्लम क्रिएट कर, कर सकती है। तो जो किलर बोलता है, स्टीव इस सब की सारी जिम्मेदारियां मेरी होंगी, तुम 120 सिलेंडर को जो माइनर डिफेक्ट, डिफेक्ट हैं उसे रिपेयर करके आप उसे एयरक्राफ्ट में भेज दीजिए। तो स्टीव इसके रिस्क पे जो किलर के 120 सिलेंडर को जो होते हैं वो उसकी सप्लाई माइनर डिफेक्ट को जो दूर करके भेज देते हैं। अब इसका रिजल्ट यह होता है कि यह सिलेंडर जब एयरक्राफ्ट में जाता है तो 21 जो सोल्जर रहते हैं, 21 सोल्जर यंग पायलट्स जो होते हैं इस ख़राब सिलेंडर की वजह से मारे जाते हैं। तो रिपोर्ट में जब पता लगाया जाता है तो इनकी मौत को इक्कीसों जो पायलट की जो मौत का कारण होता है वह सिलेंडर रहता है। और यह सिलेंडर जब पता किया जाता है कि जो, जो, जो किलर सन्स की कंपनी से बनी हुई है जिसके मालिक जो किलर और स्टीव डीवर हैं, तो इनके ऊपर कार्रवाई की जाती है। जज साहब इनके ऊपर कार्रवाई करते हैं और इसके ऊपर दोनों को गिल्टी माना जाता है, दोनों को गिल्टी माना जाता है। और जब जज जो किलर से पूछता है कि तुमने यह क्यों किया, तो जो किलर अपने ऊपर से आरोप को नकार देता है, कहा कि मैं उस दिन तो फैक्ट्री में गया नहीं था, इसकी पूरी जिम्मेदारी किसकी है, स्टीव डीवर को दी गई थी। जबकि वहाँ पे स्टीव डीवर यह साबित नहीं कर पाता है कि उस दिन वो फैक्ट्री में नहीं था, जिसके लिए इसे जेल भेज दिया जाता है। कोलंबिया के जेल में इसे भेज दिया जाता है। किस जेल में? कोलंबिया, याद करिएगा, कोलंबिया जेल में यह यहाँ बंद है। अब यहाँ पे जब इनके दोनों भाई बहन को पता चलता है कि मेरे पिता की गलती की वजह से, मेरे पिता की गलती की वजह से 21 पायलट जो मारे गए, तो इन दोनों ने भी अपने पिता से मुख मोड़ लिया है, यानी नाराज़ हो गए, उनसे बात नहीं करते हैं। अब देखिए यहाँ पे जो है लैरी, लैरी यहाँ पे एंट्री होती है उस 21 मरने वाले पायलटों के अलावा। जब उसको लैरी को पता चलता है यह बात कि उसको सच्चाई पता चल जाती है कि जो 21 पायलट मेरे सहपाठी मरे थे उसके एकमात्र रीज़न मेरे पापा हैं, मेरे पिताजी के कारण ही जो 120 सिलेंडर आए हुए थे उसमें डिफेक्ट के, जिसके कारण ये थे। तो इस सदमे को यह बर्दाश्त नहीं कर पाता है लैरी, और लैरी जब इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं कर पाता है तो वह एक लेटर एना डीवर को लिखता है। एना डीवर को एक लेटर लिखता है और उस लेटर में, उस लेटर में उसने बताता है कि मैं सुसाइड करने जा रहा हूँ, जिसकी वजह यह है कि मैं रे जो पिता हैं 21 पायलटों के खूनी है, इस कलंक को मैं नहीं ले पाऊँगा। और इसको यह लेटर एना डीवर को लिख के अगले दिन ही वह सुसाइड कर लेता है। ठीक, सुसाइड कर लेता है। तो एना डीवर को यह बात पता चलती है कि भाई लैरी जो इसका बॉयफ्रेंड रहता है, लैरी, इन दोनों में काफ़ी प्यार मोहब्बत होते हैं, तो इन दोनों लैरी तो यहाँ पे मारा जा चुका है।
अब यह बात जैसे ही पता चलती है उस समाप्ति के बाद, तो दो एस्ट्रोलॉजर जो मैंने कहा था, लिडिया एंड फ्रैंक लूबी, जो लीडिया करेक्टर हैं, ये लोग एस्ट्रोलॉजर हैं। तो ये एस्ट्रोलॉजर हैं, यह बताते हैं केट को, और केट ने अपने आंगन में एक एप्पल का सेब लगाया हुआ है। तो यह एस्ट्रोलॉजर दिखाती है लैरी का, तो लैरी का जब एस्ट्रोलॉजर दिखाती है तो उन्होंने कहीं बताया है कि लैरी मरा नहीं है, कभी ना कभी वह आपस आएगा। लेकिन वास्तविकता यह है कि लैरी मर गया है, लेकिन ये एस्ट्रोलॉजी को मानती है, जिसकी वजह से इनको बिलीव है कि लैरी आएगा। अब एना डीवर को पता चल गया है कि लैरी नहीं है, तो इसका अट्रैक्शन क्रिस की तरफ होने लगता है। यह क्रिस से शादी करना चाहती है, लेकिन इन दोनों की शादी के खिलाफ केट हैं। केट को पता है कि एना जो है इसकी फियांसे है, इससे शादी होने वाली है, इससे लवर है, वह केट से शादी नहीं करना देना चाहती हैं। इस चीज़ के बीच इसी दौरान एक लेटर जो है, जो वह लेटर लिखा रहता है लैरी एना को, वह लेटर केट को दिखाती है, जिसमें वह लिखा रहता है कि वह मर चुका है, अब वह वापस नहीं आएगा और इसके लिए एकमात्र जिम्मेदार कौन है, जो किलर। ठीक, तो ये बात यहाँ पता चलती। तभी इसके बारे में उसका भाई जो है, उसका जॉर्ज भाई अपने पिता से सब सुन के मिलने जाता है, तो उसके पिता जेल में कोलंबिया में उसको बताते हैं कि कैसे जो किलर ने मुझे फंसा दिया है और इन्होंने इसकी बेवकूफ़ी की वजह से मैं जेल में हूँ, जबकि मैंने कुछ नहीं किया, असली गुनाहगार कौन है, जो किलर। तो यह बात सुन के एन के भाई को बहुत गुस्सा आता है और वह सीधे जो किलर के घर जाता है और ये सब देख के एना उसे मना करती है। एना डर जाती है कि कहीं कुछ ये जाके वहाँ पे लड़ाई झगड़ा न कर ले। वह सीधे जाके जो किलर इसको आरोप लगाता है कि तुम्हारी वजह से ये सब हुआ है और ये जॉर्ज जाके क्रिस को भी सारी बात बता देता है कि तुम्हारे पिताजी जो हैं 120 सिलेंडर के जो केस चला था, मेरे पापा निर्दोष हैं, इनकी वजह से ही वो निर्दोष जो 20 पायलट 21 पायलट मारे गए, उसके पूर्ण पूर्ण तुम्हारे पापा जो जो किलर हैं वो गुनाहगार हैं। तो इस बात को क्रिस भी नहीं अफोर्ड कर पाता, उसे भी बहुत सदमा लगता है कि मेरे पापा ने इतना गलत किया। और इस चीज़ को जो किलर से पूछा जाता है कि तुमने ऐसा क्यों किया, और इससे ये भी पूछता है, केट भी पूछती है कि तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए, या क्रिस भी पूछ रहा है आपने क्यों किया। तो जो किलर ने कहते हैं कि ये सब जो है मैंने अपनी फैमिली के लिए किया, मेरी फैमिली मेरे लिए इम्पोर्टेंट थी इसलिए किया। और जब उसे पता चलता है कि उस सिलेंडर में उसका बेटा भी मारा गया है, तो ये अपने आप को गुनाहगार समझने लगता है। तो सब लोग ये इसको डाउट हो जाता है जो किलर को कि अब सब लोग मुझे मिल के पुलिस के हवाले कर देंगे तो मुझे जेल हो जाएगी। तो इस आत्मग्लानि को यह नहीं संतुष्ट कर पाता। और इसकी बेटा जो एन आती है, एन को यह बताता है कि अगर आपके पापा जेल से छूट के चले आएंगे तो मैं उनकी मदद करूंगा, क्योंकि यह उस युद्ध के बाद प्रेशर कुकर और वॉशिंग मशीन का बिजनेस शुरू कर लेता है और शुरू करने के बाद बिजनेस काफ़ी इम्प्रूव कर लेता है, काफ़ी अच्छी खासी इसकी आमदनी शुरू हो जाती है। लेकिन ये सब जब राज उजागर हो जाता है कि जो स्टीव डीवर है वो बेनिर्दोष है और असली गुनाहगार जो किलर है, जो कहीं ना कहीं ट्वेंटी वन जो पायलट मारे गए थे उसके लिए भी है। तो वहाँ पे जो किलर एक किसी ये मतलब सब जब इस पर कहते हैं कि आपने क्यों किया, तो उसने एक, एक क्या एक अपना गुनाह को स्वीकार किया और कहा sure he was my son and but think him they all my sons, यानी वो कहते हैं कि वो तो मेरा बेटा था ही लैरी जो मरा है, इसके अलावा जो ट्वेंटी वन मरे हैं वो भी मेरे बेटे थे। यानी यहीं से कविता का शीर्षक है All My Sons, यानी जितने भी गुनाहगार हैं वो भी हमारे बेटे ही थे। तो कि जॉक किलर क्या करता है फाइनली वहाँ से उठ के अपने घर में जाता है और दरवाज़ा बंद कर लेता है और अपनी पिस्तौल एक निकाल के क्या करता है, पिस्तौल निकाल के वह ट्रिगर अपने सर पे रख के दबा लेता है और एक आवाज़ आती है जिससे केट को और क्रिस दौड़ते हैं, देखते हैं कि वहाँ जॉक किलर ने सुसाइड कर लिया है। तब केट वहाँ पे क्रिस और एना डेवर को बताती है कि तुम लोग यहाँ से दूर चले जाओ और अपने जाके एक नई लाइफ शुरू करो। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे आप लोगों ने देखा कि सारी घटनाएं कैसे घटी और यहाँ पे कैसे जो किलर ने अपने गुनाह को स्वीकार किया और सुसाइड कर लेते हैं। तो यहीं पे जो है यह प्ले अंत हो जाता है। जो किलर अपने बेटे के अलावा जो इक्कीस लोग रहते हैं उसके गुनाहगार के लिए अपने आप को क्रिमिनल मानता है और अपने को सुसाइड कर लेता है। ओवरऑल एक कहानी थी, आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं आपको कैसी ये कहानी लगी। अगर आपको किसी स्पेशल टॉपिक पर वीडियो चाहिए, स्पेशल क्रिएशन पर अगर चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में करिए, मैं पॉसिबिलिटी है कि जल्द से जल्द उस वीडियो को बनाऊंगा। ओके, thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।